हेलो फ्रेंड वेल्कम बेक्ट तो माई चैनल है पानी टंगी फिट हो गए मैं देखता हूं उपर में जाके उपर लाइट ने यह दिखिन नहीं रहा हुआ है कि ठीक है ना कोई बात आज आप देख रहे हैं यह क्या आज जो है हमने एक व्लॉग बनाया था जो आपने δेखा होगा की हमारा एक नया घर बन रहा था जिसके हमने धनाई के बारे में भी एक व्लॉग बनाया था तो वो अला जो घर था उसकी नहलाई होने के बाद उसमें अभी पाई फ्रिटिंग नल्व के कुछ काम हुआ है जिसमें से आज आप देखेंगे कि उसमें पानी टंकी जो होती है उसकी आज फ्रिटिंग की गई है और मैं आपको दिखाता हूँ चलेंगे वैसे काफी अंधेरा है तो थोड़ा सा कैप्चर नहीं हो पा रहा है और काफी टाइम लग गया आज पूरा दिन भर इसकी फिटिंग हुई है और मैंने आपको एक बताया था कि जब हमारा जब वो घर बन रहा था तो उस दिन ढ़लाई का काम हुआ और काफी दिन लग गए उसको कंप्लीट होने के बाद और फिर उसके बाद उसमें पाई फिटिंग की कुछ कार करना था तो उसको भी कर नहीं पाई और लॉक डाउन भी चल रहा था जिसके कारण कुछ कार रुके हुए थे तो आज दोस्तों फिर जाना हुआ मार्केट क्योंकि आगे कुछ दिन और लॉक डाउन लगने वाला है तो सोचे थे कि हम बताएंगे आपको लेकिन वह क्या हुआ कि कुछ समय मिला नहीं और हम जब वहां पर यह जो हम घर बना रहे हैं उसका पानी टंकी लेने के लिए गया थे तो सोचे थे कि वहां पर एक व्लॉग बनाएंगे लेकिन हम वहां पर कि वहां पर क्या हुआ कि व्लॉग बनाने में हम जो है बैटरी चार्ज नहीं कर पाए तो वहां पर फिर हम व्लॉग को सूट नहीं कर पाए तो फिर आज जब पूरा दिन इसी में लग गया तो घर आए तो कुछ कारे थे जो पाइप वगेरा भी हमी को लाना था तो हमने उस पाइप को भी लाया और आज दिन भर जो है ये फिटिंग का कारे हुआ है जिसके बाद अभी हमको वक्त मिला कि आपसे कुछ बात किया जाए तो उसके बाद हमने सुचा था कि वो जो तंकी नहीं को जो पानी की लगानी थी तो उसको आपको दिखाई जाए लेकिन यहा हुआ दोस्तो थोड़ा सा लाइट कनेक्शन थोड़ा सा अभी होना बचा हुआ है तो उस वज़ा से अभी हम लाइट का कारे कंप्लीट नहीं कर पाए हैं और आप देखेंगे पानी टंकी दिखाता मैं आपको वैसे दोस्तो काफी अंधेरा है तो आपको सायद किलियर दिखने ही रहा होगा और वैसे तो काफी फिटिंग में वक्त लगा करीब करीब यही दिन भर वक्त लग गया क्योंकि जो हमारा जो टेकनीसियन था वो भी आया नहीं और फिर हमको उसको फोन करना पड़ा और फिर उससे हमको बताया कि कुछ उसके पास गाड़ी वगरा है नहीं तो क्या आप हमें लेने के लिए आ सकते हो तो फिर हम जो हैं लेने के लिए उसको गए और फिर वो जो है आया था क्या हुआ कि जब से ये लॉकडाउन का हुआ है ना तो ज्यादा तर दुकानों में समय कर दिया गया है और जिसके वज़ा से टाइमिंग में ही अगर आप जाएंगे तो आपको समान जो जरूरत की होती है वो मिला करती है तो ऐसे ही था कि फिर हमने जो हमारे जो टेकनीसियन साहब थे जो आना था तो वो भी कुछ काम बताये थे कि ये ये समान लगेगा तो आज फिर जाना हुआ और आगे भी कुछ दिन जो है अभी लॉकडाउन लगने वाला है तो उसमें भी अभी कुछ देख रहे हैं कि जो आगे व्लॉग बनाना था तो उसमें कुछ आपको नई चीद दिखाएं लेकिन क्या हुआ कि कुछ वक्त हमें बिल नहीं पाया और अभी लॉकडाउन भी आगे लगने वाला है तो कुछ ऐसे ही कारे थे तो सोचे कि चलो आज का जो व्लॉग है वो हम जो है जो घर के कारे में अभी समय दे रहे हैं जो पानी टंकी अभी लाना हो रहा है तो क्यों न अभी वही आपको दिखा दिया जाए लेकिन उसको भी हम दिखा नहीं पाए क्योंकि जो लाइट का थोड़ा सा काम था वो रुका हुआ है और जैसे ही लाइट आ जाएगी तो हम आगे आपको बताएंगे कि जो विवस्ता की गई है वो अभी कितनी काम हुआ है वैसे तो पाइप फिटिंग का काम अभी चल रहा है आग तो फिलाल टंकी का काम हुआ है और वो भी दोस्तों आपको साइधी दिख रहा होगा क्योंकि जो साम हो गई लगाते लगाते तो उसमें क्या हुआ ज्यादा समय लग गया और अंधेला हो गया तो जिसके वज़ा से अब लाइट तो है नहीं कि आपको जो कुछ व्लॉग था वो आपको दिखाया जा लेकिन कोई बात नहीं आगे के आने वाले व्लॉग में आपको मैं दिखाऊंगा कि जो नया घर बन रहा है वो अभी कित मैं और कुछ दिन पहले ही उस घर में बताया था मैंने कि धलाई का काम खतम हुआ है और धलाई कंप्लीट होने के बाद करीवन वही 21 दिन रखना पड़ता है तो 21 दिन भी कंप्लीट हुआ तो आज टंकी लगाना हुआ है मैं आपको दिखाऊंगा लेकिन क्या हुआ लाइट नहीं होने के वज़ा से आज आप ये भी नहीं देख पा रहे हैं और वाइरिंग का जो काम था वो भी अभी बचा हुआ है एलेक्ट्रिसियन को हमने बोला है कि आप ये कब तक करके देंगे तो उसने हमको बताया है कि करीब करीब यही अभी कुछ दिन लगेंगे और अगर यह भी लॉक्डाउन नहीं होता तो कंप्लीट हो गया रहता लेकिन क्या है कि बीज बीच में लॉक्डाउन लग जाता है तो थोड़ा सा उसके वज़ा से भी देखना पड़ता है और कभी कभी जब समय हो जाता है तो समान वगेरा भी लाने में थोड़ा सा टाइम लगता है तो जैसे ही मेरे को थोड़ा सा वक्त मिलता है तो मैं साथ साथ चैनल भी आ जाता हूं और वैसे तो मैं आज का सोचा था कि व्लॉग बनाएंगे लेकिन मैंने आपको बताया कि वो बैटरी हमने चार्ज नहीं कर पाई जिसके वज़ा से आज दिन का जो व्लॉग था वो कंप्लीट बनाना थोड़ा मुस्किल हुआ कंप्लीट भी नहीं हुआ तो बस ऐसे ही फिर सामके थोड़ा सा टाइम निकाले हैं और आपको एक व्लॉग आज का बनाए वसे आपको दिख रहा होगा तो मैं दिखाता हूँ जो नई टंकी लगाए हैं आप देखिए वसे लाइट नहीं है तो आपको साइध ही दिखेगा वसे लाइट थोड़ा थोड़ा अगर आती है जाती है तो वसे व्लॉग बनाने में भी अच्छा रहता है कि देखो कितना सिटी जो है वह ज्यादतर तो इसी वक्त अच्छा लगता है और जब से यह लॉगडाउन का सिलसला चल रहा है तो साम के वक्त का तो थोड़ा घूमना ही बंद हो गया है तो मैं आपको आज ऐसे ही कुछ बात कर लेते हैं ऐसे सोचा कि चलो कुछ नहीं आज वैसी व्लॉग नहीं बनाते हैं क्योंकि आज तो वक्त भी नहीं मिला और साम हो गई काम करते हुए तो चलिए दोस्तों फिर आज का व्लॉग जो है यहीं पर खतम करते हैं आगे आपको मैं व्लॉग में बहुत अच्छे कॉंटेंट लाओंगा तो चलिए दोस्तों फिर थैंक्स फॉर वाचिंग